वेलकम अच्छो आज हम लोग जो है linear equation in one variable का reducing equation to the simpler form के बारे में ध्यन करेंगे इस पाइट में हम देखेंगे कि हमारा equation जो है rational form में है और उसको हम linear form में बदलेंगे और हल करेंगे यह सीखेंगे तो यहां आप देख रहे हैं यह हमारा equation 6x plus 1 upon 3 यह rational part में है इदर x minus 3 upon 6 rational part में है तो इसको हम simplify करेंगे और हल करेंगे कि यह कैसे हमारा linear form में बदलेगा तो सबसे पहला काम हमने यह किया both side multiply by 6 तो 6 का हम multiplication दोनों part में कर दिया तो हमको क्या मिला यहां 3 से 6 कटके 2 हो गया और इस 6 से कटके 6 हो गया तो हमारा equation linear form में convert हो गया 2x bracket में 6 plus 1 plus 6 equal to x minus 3 open the bracket here we get 12x plus 2 plus 6 equal to x minus 3 we can simplify we get 12x plus 8 equal to x minus 2 here we can transfer the x in the left side we get 12x minus x plus 18 is equal to minus 3 becomes 11x plus 8 is equal to minus 3 11x equal to minus 8 minus 3 or minus 8 is 11x is equal to minus 11 we can divide both 11 we get x is equal to minus 1 तो इसको हमने हल किया तो हमको equation x की value 1 होगा इसको check कर लेते हैं left hand side में देखिए x की जगा minus 1 रखा तो हमको हल करने के बाद minus 2 upon 3 बचा और फिर तो इसका मतलब RHS and LHS are same अब हम लोग जो है तो इससे हमनों को आसान हो जाता है जो linear equation यह fraction rational part का जो equation है उसको हम लोग को reduce कर लेते हैं linear form में हो जाता है यह simpler form में हो जाता है this is known the reducing equation to the simpler form next example है 5x minus 2 minus 2 bracket में x और 2x minus 7 equal to 2 bracket में 3x minus 1 plus 7 upon 2 यहां fraction part के वोली 7 upon 2 है अब इसको simplify करने के लिए तो left hand side को हम हल कर लिए इधर और right hand side को हल कर लिए यह मिला तो अब यह दोनों हमारा equation हो गया 14x ix plus 14 6x plus 3 upon 2 अब यह separate कर लें हम लोग जो है यहां reduce का इसमें जो है bracket था bracket को हटानी से ही हमारा यह हो गया तो इसको देखिए यह इसको 6x को जो है left hand side ले गया right से तो minus 6x हो गया और 14 को right hand side ले गया तो minus 14 हो गया अब इसको हल करने पर minus 5x is equal to 25 upon 2 तो इससे भाग दे दिया तो हमको यक्स बराबर क्या मिला 5 upon 2 यह required हमारा solution हो गया तो यह simple question था इसमें कोई cutting काम नहीं था अब हम लोग जो है exercise पर चलते हैं तो आप यह exercise देख रहे हैं यह fraction part में दोनों तरफ है इसमें भी है तो एक एक काम लोग solution देखते हैं हमारा पहला एक question था यह x upon 2 minus 1 upon 5 x upon 3 minus 1 upon 4 तो इसमें हम लोग constant को एक तरफ variable को एक तरफ कर लेते हैं यह constant को हम right hand side में ले गए और variable को left hand side में this become x upon 2 minus x upon 3 और इधर 1 upon 4 plus 1 upon 5 right hand side में अब यहां जो है दोनों इस 2 and 3 का LCM 6 तरफ जो है 3 x minus 2 x इधर जो है LCM 20 इसके जो है 5 plus 4 हाल किया तो 1 upon 6 is equal to 9 upon 20 अब जो है cross application से 6 को right hand side में ले गया तो 9 into 6 upon 20 और simplify किया तो यह 27 upon 10 इसको चेक कर सकते हैं यह हमारा right hand side left hand side है यह right hand side है अब यहां जो है x की value हमने रख दिया 27 बटे 10 इधर भी 27 बटे 10 तो यह इधर हो गया 27 बटे 20 minus 1 बटे 5 यहां 9 upon 10 minus 1 plus 1 upon 4 इधर LCM 20 हो गया तो 27 minus 4 इधर LCM 20 हो गया तो यह हो गया हमारा 18 plus 5 तो 27 में से 4 गया 2320 अठार पांच 2320 अठार पांच 2320 अठार लेप्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आर एकोल्स इस इस दर करेक्ट नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं हम लोग यह हमारा जो क्वेस्चन है यह यहन अपांट्ू माइनस 3 यहन अपां 4 प्लस 5 यहन अपां 6 इसकल टू 21 है तो इसमें सारे वेरियेबल हमारे एक ही तरफ है तो हम को इधर उदर ले जाने की जरूरत नहीं है तो इसको साल्ब करते हैं 2, 4, 6 का LCM हमारा 12 हुआ 2 से 12 ने भाग दिया 6 तो ये 6 यन हो गया 4 से भाग दिया 3 तो 3 into 3 9 हो गया 9 यन और यहाँ 6 से भाग दिया 2 तो 5 गुना 10 यन हो गया अब इसको जोड दिया तो 16 में से 9 हो गया 7 यन अब 5 12 बराबर 21 अब क्रास मेंटिप्लिकेशन से 12 को 21 में गुणा करके और 7 से भाग दिया तो हमारा यन की वेलू हो गई 36 अब इसको चेक भी कर सकते हैं यन की बराबर 36 रखते 36 बटे 2 माइनेस 3 गुड़े 36 बटे 4 धंचा 5 गुड़े 36 बटे 6 यहां से कट गया तो यह हो गया 18 यहां से 4 से कट गया यह 9 3 27 यह 6 से कट गया 6 6 35 और यहां जोडने गटाने के बाद हमारा क्या हो गया 21 अब लेफ्ट राइट हैंड साइड में 20 यहां बेरी सिंपल के वर एक तरफ यह आप्रेशन करना पर चेक करने के लिए दूसरे तरफ आंसर लिखाए आ गया इसलिए वेरिफाई हुआ अब हम लोग नेश्ट क्वेस्चन देखते हैं तीसरा तीसरा प्रेशन देखिए एक्स प्लस 7 माइनस 8 एक्स अपान 3 इक्वल टू 17 अपान 6 माइनस 5 अपान 2 तो अब इधर हम लोग जो है बेरियेबल सेप्रेशन कर लेते हैं जितने बेरियेबल हैं सबको राइट लेप्ट हैंड साइड में और निमेरिक वैल को राइट हैंड साइड में ले जाते हैं तो इधर हो जाएगा एक्स अपान 1 एक्स अपान लिख सकते हैं माइनस 8 अपक चैर सकत अपान 3 और यह से माइनस 5 एक्स अपान 2 हो गया तो पाजिटिब हो गया क्या गुणा कर दिया तो 16 एक्स यहां जो है तीन का गुणा क्या तो 15 एक्स इधर जो है 17 हो गया और 7 का छे में गुणा तो 42 हो गया तो अब हम देखते हैं इसको सिंप्लिफाई किया सलूसर निका तो 5 एक्स इधर माइनिस 25 एपान 6 एक्स की वैलू के लिए हमने जो है इधर 6 का गुणा और 5 की भाग कर दिया तो यहां 6 से 6 कट गया इससे 5 से 25 कट गया 5 इसलिए हमारा उत्तर आ गया एक्स वराबर माइनिस 5 चेक कर लेते हैं हमने देख यह हमारा यहलेचेस है यहलेचेस में मेलू रखके और यहलेचेस में तो इधर हो गया 2 प्लस 40 वर्टे 3 यह हो गया 17 हां 5 छे प्लस 25 वर्टे 2 अब इसको सिंप्लिफाई कर दिया तो 6 प्लस 40 वर्टे पां 3 और इधर 17 प्लस 75 पां 6 तो अब यह जो है यह इंकलत लिखा हुआ है यह हमारा क्या होगा यह ठीक है 75 तो 96 अब अब यह जो है इसको दो से भाग देदे हैं अगर हम तो यह 46 हो जाएगा और यह 3 हो जाएगा अब यह लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड मराबर हुए है क्लियर अब आंसर हम लोग जो है सेकेंड नेक्स्ट क्वेस्चन देखते हैं नेक्स्ट क्वेस्चन में दिया है एक्स माइनस 5 अपान 3 लेफ्ट हैंड साइड में राइट साइड में दिया है एक्स माइनस 3 अपान 5 तो हम लोग सिंप्लिफाइ करने के लिए क्लास मर्टिप्लिकेशन इसका 5 का जो है एक्स माइनस 5 में और 3 का जो है एक्स माइनस 3 में गुड़ा कर देते हैं तो हमको क्या मिला 5 अपाय एक्स माइनस 25 बराबर 3 अक्स माइनस 9 अब जो है वैरियेवल को टांसफर कर लिया तो यह हो गया हमारा 5 अपान 2 एक्स एक्स to minus 9 plus 25 तो यहां हो गया हमारा 2x is equal to 17 इसलिए x बराबर 16 अपान 2 equal to 8 answer हो गया इसको check भी कर सकते हैं तो check करने के लिए देखिए यह हमारा जो है LHS है यह RHS है तो यहां x की value हमने 8 रखी तो 8-3 पान 3 इधर 8-3 पान 3 और इधर 8-3 पान 5 तो यह 3 पान 3 इधर 5 पान 5 तो इसलिए 1 बराबर 1 राइट एंड साइड बराबर लेप्ट हैं इसका मितले भी यह correct है नेक्स हम लोग देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेस्चन 5 यह जो है बाटन सवाल है कई बार पुछा गया है इसको ध्यान से देखें 3T माइनस 2 अपान 4 माइनस 2T प्लस 3 अपान 2 और राइट हैंड साइड में 2 अपान 3 माइनस T तो अब variable separate कर लेंगे यहां हम लोग bracket लगा देंगे नीचे लगा हुआ है तो अब देखिए अब इसको सिंप्लिफाई किया तो हमको मिला 13T माइनस 18 अपान 12 इधर 2 अपान 3 ही है अब यह क्रास मुल्टिप्लिकेशन कर लेते हैं तो हमको मिल जाएगा 3 इंटू 13 माइनस 18 एक्कॉल टू टू इंटू 12 अभी हमारा कॉस्चन लिनेर में बिदल गया अभी हो गया 39T माइनस 54 बराबर 24 थर्टी नाइन टी बराबर 24 प्लस 54 इसलिए जो है 39T बराबर 78 इसलिए टी इसकल तो हमारा आंसर हो गया सिंप्लिफाइ करने के लिए टी की वैलो यहां पुट कर दिया तो 3 इंटू 2 माइनस 2 अपान 4 माइनस 2 इंटू 2 प्लस 3 अपान 3 इसकल तो 2 अपान 3 माइनस 2 अब इसको सिंप्लिफाइ कर दिया 6 माइनस 2 अपान 4 माइनस 4 प्लस 3 अपान 2 इकल टो 2 माइनस 6 अपान 3 अब इसको फिर हल कर दिया 4 अपान 4 7 अपान 3 और इदर माइनस 4 अपान 3 राइट इंसाइड में हो गया यह हो गया 1 अपान 1 यह हो गया 7-7 अपान 3-4 अपान 3 इदर हो गया तो इदर जो है 3 LCM हमारा LCM 3 हो गया इसलिए 3-7 अपान 3 इदर 4-4 अपान 3 ही है तो इदर घटने के वास्ट से माइनस 7 से 3 गया तो माइनस 4 अपान 3 और इदर माइनस 4 अपान 3 पहले से था राइट है इंसाइड में इसलिए दोनों बराबर हैं इसलिए हमारा answer correct अब जो है next question देखते हैं छठा सवाल अब यह देखिए यह भी important है यह माइनस यह माइनस 1 अपान 2 एक्वल टू 1 माइनस यह माइनस अपान 2 अब यहाँ LCM हमारा यहम का डिनामिनेटर 1 हो गया इदर इसका ही हो गया अब हमने जो है सब वैरियाबल्स को एक तरफ कर लिया असानी से हल करने के लिए तो 1,2,0,3 का LCM 6 हो गया तो हो गया हमारा 6M 3 माइनस 3 का M-1 में गुड़ा और एगर 2 का M-2 में गुड़ा तो हो गया 6M गया 3M प्लस 3 दर 2M माइनस 4 एक्वल टू 1 अब यह हो गया हमारा 5M-1 अपान 6 इसकल टू 1 फाइब माइनस 5M-1 एक्वल टू 6 6 का किदर मटिप्लिकेशन हो गया अब हमारा हो गया 5M इसकल टू 7 इसलिए जो है 7 इसकल टू 7 अपान 5 आंसर हो गया अब इसको चेक कर लेते हैं राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में हम की बैलू रखके यह चेक करते हैं 7 अपान 5 माइनस 7 अपान 5 माइनस 1 अपान 2 1 माइनस 7 अपान 5 माइनस 2 अपान 3 यह हो गया अब इसको फिर सिंप्लिफाई करें 7 अपान 5 2 माइनस 1 तो यह हो गया 7 अपान 5 तो यह हो गया तो अब यह जो है तो यह हो दो समय दो केंसिल हो गया तो यह 7 अपान 5 माइनस 1 अपान 5 इकोल टो एक वन प्लस तो फिर लगुत्यम ले लिया तो यह 7 माइनस 1 अपान 5 इसले इसको कोई दिक्कत नहीं है कि अलगुडा करके सिंपलेस्ट कर सकते हैं तो 3 का T में 3T minus 9 equal to 10T plus 5 T को separate करके अपने दूसरे दरफ ले आया तो यह 3T minus 10T is equal to 5 plus 9 यह हो गया minus 7T is equal to 14 तो T is equal to हो गया 14 upon minus 7 it's become say T is equal to minus 2 answer हो गया अभी स्कोर रख के चेक कर सकते हैं left hand hand side में तो 3 bracket में minus 2T की वैलू और 3 तो आई दर 5 into 2 into minus 2T की वैलू plus 1 तो इधर हो गया हमारा 3 into minus 5 और इधर हो गया 5 bracket में minus 4 plus 1 तो इधर हो गया हमारा minus 15 left hand side में और इधर 5 into minus 3 इधर भी आ गया इस लेश को भीगा किया तो दोनों तरफ हमको minus 15 मिला तो इसलिए LHS बराबर RHS यह clear हो गया अब हम लोग जो है next question देखते हैं इसमें भी केवल bracket को हटाना है simplest fire में convert हो जाएगा अब यहां देखिए पंदरा का गुरा जो है y में तो 15y minus 6 minus 2y plus 18 minus minus plus हो गया यह 5y plus 13 equal to 0 है तो इसको simplest कर दिया तो 18y minus 12 हो गया बराबर 0 12 को इदर लिया तो 18y is equal to 12 इसलिए y is equal to 12 upon 18 इसलिए y बराबर 2 upon 3 यह answer होगे हमारा अब जो है इसको चेक कर लेते हैं अब यहां y की value put कर दीजिए 15 bracket में 2 upon 3 y की value minus 4 minus 2 2 upon 3 y की value minus 9 plus 5 bracket में 2 upon 3 y की value plus 6 अब सब bracket के अंदर हल कर लेते हैं तो यह 15 into 2 minus 12 upon 3 minus 2 bracket के अंदर 2 minus 27 27 upon 3 plus 5 into 2 upon 2 plus 18 upon 3 तो अब इसको है सिंप्लिफाई के तो 15 into minus 10 upon 3 minus 2 into 25 upon 3 plus 5 into 20 upon 3 तो यह होगे है minus 15 यह 15 upon 3 plus 100 upon 3 तो यह होगे है minus 15 यह 150 upon 3 तो यह 3 से कट के 50 होगे है इसलिए minus 50 plus 50 equal to 0 इसलिए दोनों पक्षों में 0 आ गया इसका मतलब LHS बराबर LHS होगे है आंसर चेक हुआ सही नेक्स्ट क्वेस्चन हम देखते है नाइन नाइन में भी सिंप्लेस्ट के वल प्रेकेट अटाना है सिंप्लेस्ट फार में हमारा कनवर्ट हो जाएगा तो 3 का गुड़ा Z में तो यह हो गया 3 का 5 तो 15 Z 21 माइनस 18 Z प्लस 22 और इधर हो जाएगा राइट हैंड साइड में 32 Z माइनस 52 माइनस 17 और इधर जब हल करेंगे तो 15 माइनस 3 Z हो गया यह 20 21 तो प्लस 1 हो गया इधर 32 तो प्लस 22 Z ही है और 52 प्लस minus 70 minus 69 हो गया minus 3 Z equal to minus 32 Z is equal to minus 69 minus 1 here the minus 35 Z is equal to minus 70 Z is equal to minus 70 upon minus 35 the answer हो गया 2 कड़ जाएगा minus से minus कड़ गया प्लस 5 से यह तो हो गया चेक कर लेते हैं अंसर को Z की value अब हैं हम लोग पूट कर देते हैं 2 तो 3 bracket में 5 into 2 minus 7 minus 2 bracket में 9 into 2 minus 11 right hand side में 4 bracket में 8 into 2 minus 13 तो यह हो जाएगा 3 bracket में 10 minus 7 2 into 18 minus 11 plus equal to 4 18 16 minus 13 minus 17 हो गया तो यहां से हमारा आग यहां 3 10 में से 7 जाएगा 3 यहां 2 11 में से 18 में से 11 जाएगा 7 इदर 4 into 3 16 में से 13 जाएगा 3 और minus 7 त्ये 3,3 into 3 just 3 जाएगा 3 बराबा रिएगा 9 तो 10 14 और 3 14 जाएगा 4 जाएगा जल्द 9-14 आएगा त्य relationship 3 21-17 जाएगा जेका फार्तिन जाफैन ब्हार जाएगा 9 जाएगा 7 जाएगा जाबाशंए हम लोग लिएको शावाल देखते हैं यह है हमारा 0.25 को 4 में गुणा कर दिया 3 में गुणा कर दिया इधर 0.5 को गुणा करना है तो यह हो गया 1.00F यह हो गया 0.75 इधर हो गया हमारा 0.5F equal to 0.45 अभी यह जो है यह आपको एक तरफ कर लिया 1 minus 0.5F equal to minus 0.45 plus 0.75 तो इधर हो गया 0.5F is equal to 0.03F is equal to 0.3 upon 0.5 तो इसको हल कर दिया तो हमारा आगया 0.6 अब इसकी value रख के देख लेते हैं 25 into 0 4 into 0.6 minus 3 0.05 into 10 into 6.0.6 minus 9 अब यह हो जाएगा 0.25 into bracket में 2.4 minus 3 और इदर 0.05 into 6 minus 9 तिया हो जाएगा 0.25 into minus 0.6 और इदर 0.05 into minus 3 और इदर multiplication करने के बाद minus 0.15 और इदर भी minus 0.15 LHS और LHS और LHS बराबर इस इस दा correct answer इस तरह हम लोग जो है सारे questions कर लिए अब हम लोग end पर पहुंचते हैं सबको thanks अब next class में मिलेंगे अब हुआ है